प्रश्न नंबर वन, इनमें से किसके फिल्म प्रोडक्शन कंपनी का नाम एक स्वतंत्रता सेनानी के नाम से प्रेरित है? A Kajol, B Juhi Chawla, C Jaya Bachchan, D Kangana Ranaut. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी कंगना राणावत। प्रश्न नंबर टू, अभिमन्यु के सारथी का नाम क्या था? A Vishok, B Pratikhami, C Sumitra, D Durmukh. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी सुमित्रा। प्रश्न नंबर थ्री, कर्ण के शंख का नाम क्या था? A Ganganabh, B Vidarak, C Hiranyagarbh, D Yajnaghosh. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी हिरण्यगर्भ। प्रश्न नंबर फोर, कौन सा देश 1966 से ग्रीस के राष्ट्रीय गान को अपने आधिकारिक राष्ट्रीय गान के रूप में उपयोग करता आ रहा है? A Albania, B Macedonia, C Bulgaria, D Cyprus. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी साइप्रस। प्रश्न नंबर फाइव, इनमें से न्यूजीलैंड के कौन से शहर ने ऑस्ट्रेलियन ओपन को होस्ट किया है? A Auckland, B Christchurch, C Wellington, D Hamilton. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी क्राइस्टचर्च। प्रश्न नंबर सिक्स, विविध भारती की शुरुआत किस गायक कलाकार के गीत से शुरू हुई थी? A Mohammed Rafi, B Manna Dey, C Kishore Kumar, D Mukesh. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी मन्ना डे। प्रश्न नंबर सेवन, रहस्य एक छत्तीसगढ़ी लोक नृत्य है। इसमें किस देवता की लीलाओं का वर्णन किया जाता है? A Ram, B Krishna, C Shiv, D Brahma. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी कृष्ण। प्रश्न नंबर एट, एडम गिलक्रिस्ट ने आईपीएल में एकमात्र विकेट हरभजन सिंह के रूप में लिया था। उस समय किसने कीपिंग की थी? A Pragyan Ojha, B Ashok Dinda, C Praveen Kumar, D Shane Warne. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी प्रवीण कुमार। प्रश्न नंबर नाइन, इनमें से कौन से एकमात्र भारतीय विकेटकीपर ने फर्स्ट क्लास मैच में हैट्रिक ली है? A Prabir Kumar Sen, B Syed Kirmani, C Vijay Manjrekar, D Rahul Dravid. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए प्रोबीर कुमार सेन।
प्रश्न नंबर टेन, सिमोन बोलिवर इनमें से किस देश के कभी भी राष्ट्रपति नहीं रहे हैं? ए कोलंबिया गणराज्य, B Bolivia, C Peru, D Gold Coast. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी गोल्ड कोस्टा। प्रश्न नंबर इलेवन, उत्तर प्रदेश का कौन सा एकमात्र जिला झारखंड के साथ अपनी बॉर्डर शेयर करता है? A Mirzapur, B Maharajganj, C Chandauli, D Sonbhadra. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी सोनभद्र। प्रश्न नंबर ट्वेल्व, निम्न में किसे महात्मा गांधी ने मेरी अंतरात्मा के रक्षक के रूप में वर्णित किया था? A Jawaharlal Nehru, B Chakravarti Rajagopalachari, C Sardar Vallabh Bhai Patel, D Rajendra Prasad. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। प्रश्न नंबर थर्टीन, अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट में युगांडा के लिए एकमात्र हैट्रिक लेने वाले क्रिकेटर दिनेश नाकरानी का जन्म भारत के किस शहर में हुआ था? A Kutch, B Kochi, C Bhuj, D Delhi. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए कच्छ। प्रश्न नंबर फोर्टीन, किस देश की राष्ट्रीय क्रिकेट टीम को शाहीन के नाम से जाना जाता है? A Bangladesh, B Pakistan, C Zimbabwe, D Netherland. इस प्रश्न सही उत्तर है ऑप्शन बी पाकिस्तान। प्रश्न नंबर फिफ्टीन, इनमें से कौन सा देश 31 मई 1926 को आईसीसी का पूर्ण सदस्य नहीं बना था? A Bharat, B New Zealand, C दक्षिण अफ्रीका, डी वेस्ट इंडीज। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी दक्षिण अफ्रीका। प्रश्न नंबर सिक्सटीन, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले गीतकार कौन थे? ए मजरूह सुल्तानपुरी, बी कवि प्रदीप, सी गुलजार, डी नौशाद अली। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए मजरूह सुल्तानपुरी। प्रश्न number seventeen, Venus rose water dish किस टेनिस मुकाबले में महिला एकल विजेता को दी जाती है? A French Open, B U A S, C Australian, D Wimbledon. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी विंबलडन।
प्रश्न नंबर 18, दक्षिण पूर्व एशिया में एकमात्र भूमिबंद देश कौन सा है? A Cambodia, B Malaysia, C Laos, D Thailand. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी लाओस। प्रश्न number 19, music company T Series में टी का क्या अर्थ होता है? ए त्रिभुवन, बी त्रिनेत्र, सी त्रिशूल, डी त्रिकालदर्शी। इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी त्रिशूल। प्रश्न नंबर 20, ओलंपिक पदक विजेता बनने वाली अफ्रीका में पैदा हुई पहली महिला मुस्लिम कौन है? A Fatima Al Fakiro, B Umama Bela Habibi, C Nawal El Moutawakel, D Habiba Ghribi. इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी नवल एल मुतावकेले। आशा है आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई होगी। अगले रोचक प्रश्नोत्तरी वीडियो के लिए हमारे साथ बने रहिए GKFactopedia यूट्यूब चैनल पर, और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। धन्यवाद।